Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे प्रोवाइड होता है हमारे कॉमर्स क्लास वाले बच्चों के जितने भी आपके सब्जेक्ट है उसके syllabus, paper pattern and most important questions video. बात करने वाले हमारे F Y B com class semester 1, आपका जो दो सब्जेक्ट है एफ ए और मैथ्स, दोनों की कंप्लीट सीरीज न्यू सेशन में लेके आया हूं, जैसा कि देख रहे हो, और काफी बच्चे कनेक्ट भी हो रहे हैं न्यू सेशन न्यू सीरीज से। measureofdispersion अपना टॉपिक चल रहा है। measureofdispersion में क्लास आप देखो लेक्चर नंबर 6 आपको यहाँ पे दिख रहा है लेक्चर नंबर 6। और हर एक क्लास, अगर किसी क्लास में बच्चों को ढूंढने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देखो FYBCOMsem1 Mathematics means maths 2023 के नाम से न्यू प्लेलिस्ट है आपका, क्योंकि प्रीवियस ईयर भी आपके लेक्चर्स हुए थे but I think number of lectures वहाँ पे काफ़ी कम दिखेंगे, काफ़ी कम टॉपिक्स दिखेगा। तो यहाँ पे इस बार सिस्टम से हर एक यूनिट की प्रैक्टिस मैं आपको करवा के देने वाला हूँ। measureofdispersion में टॉपिक आज चलेगा mean deviation from mean. I think हर एक बच्चे ने इंट्रोडक्शन क्लास देखा है तो वहाँ पे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुए होंगे, कितने टाइप्स में आपका सम ये डिवाइड होता है, सॉरी टॉपिक डिवाइड होता है और क्या-क्या फॉर्मूला है, मैंने वहाँ पे नोट डाउन आपको कराया था। और अगर नहीं याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे सीखने वाले बेसिक चीज़, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि भाई Mean Deviation from Mean, मतलब measureofdispersion, मेरे हिसाब से मेरा सजेशन है कि अगर measureofdispersion में अच्छा स्कोर करना है, मतलब कॉन्सेप्ट अच्छे से समझना है, तो पहले measuresofcentraltendency कर लो, क्योंकि कॉन्सेप्ट देखो क्या बोलता है यहाँ पे, Mean Deviation from Mean, तो मीन पहले समझना पड़ेगा और मीन का कॉन्सेप्ट हमने बहुत अच्छे तरीके से measuresofcentraltendency में समझा है। क्लियर है क्या बोलना चाहते हो? अगर मीन क्लियर है तो सिंपल है भाई, Mean Deviation from Mean को समझना काफी आसान हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट है भाई इसका फॉर्मूला। फॉर्मूला अगर समझेगा तभी टेबल समझ पाओगे, नहीं तो टेबल रटते हैं बच्चे। तो मेरा सजेशन है भाई इतने सारे टेबल्स वाले सम है ना, आप भूल जाओगे। बेस्ट है फॉर्मूला आप देख लो, उसके बाद समझो। तो फॉर्मूला क्या था, summation F I mode X I minus X bar, mode अपना क्लोज हो जाएगा, अपॉन में समी, अ, total N, N mean summation F I बोल सकते हो आप, बट आपका फॉर्मूला यही बोलता है। पहला क्वेश्चन बहुत सिंपल पिक किया गया, find mean deviation from mean and its coefficient for the following data. X and F दिया गया है। क्वेश्चन को साइड करते हैं जरा।
क्लियर है? पहले क्वेश्चन का ये जो टेबल है ना, पहले वो कॉपी करते हैं। देखो इसमें तो डाउट नहीं होना चाहिए ना किसी बच्चों को, सर ये दो टेबल कैसे आए, दो टेबल तो कॉमन सी बात है क्वेश्चन में ही दिए हैं। चलिए स्टार्ट करें। पहला आपका टेबल क्या है, एक्स, सेकंड टेबल है आपका एफ। चलिए स्टार्ट करते हैं। Number copy 11 12 13 14 15 16 17, 15 16 17। Clear है? नेक्स्ट आपका फ्रिक्वेंसी कितना दे के रखा है, 3 6 10 8 5 10 8 5 3 2। इतना काम हमारे क्वेश्चन का था, बाकी क्वेश्चन को आप कंप्लीट साइड कर दो। क्वेश्चन का काम हमारा यहाँ पे अभी तो फिलहाल खत्म हो गया है। क्वेश्चन यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं किसी बच्चे को, भाई आपका दोनों जो एक्स एंड एफ दिया था, क्लास वाले सम तो है नहीं, ग्रुप वाले सम तो है नहीं, अदरवाइज मेन का कॉन्सेप्ट आपका अलग चलता है। पहले तो बात करेंगे फॉर्मूले पे, जरा नजर देखो आप क्या बोला गया, summation F I, F I means आपका यही होता है, ठीक है। एफ आई लिखा तो कोई दिक्कत नहीं, यही आपका एफ आई हो जाएगा और यही आपका एक्स आई हो जाएगा। एंड मोड में X I minus X bar, इसका मतलब है पहले आपको एक्स बार का क्या मतलब होता है, आपको मीन, मीन है एक्स बार, इसका मतलब है पहले एक्स बार फाइंड आउट करना पड़ेगा। अगर मैं पूछूं आपसे एक्स बार कहाँ पे फाइंड आउट करना सीखा है, measuresofcentraltendency में यह कॉन्सेप्ट आपने क्लियर किया है, फॉर्मूला हमारा क्या बनता है, फॉर्मूला जरा क्लियर किया जाए। Summation F I X I upon में समेशन एफ आई, या फिर बहुत लोग लिखते हैं summation F I X I upon में एफ आई के प्लेस पे नंबर मीन्स टोटल, दोनों में से कोई भी लिख दो, जैसा भी आपके कॉलेज में प्रेफर कर रहे होंगे वो लिख दो, दोनों राइट है, दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब है सर पहले तो एक्स बार फाइंड आउट करना सीखो, तब आगे के स्टेप के बारे में सोचो ना भाई। तो एक्स बार इंपॉर्टेंट है, तो एक्स बार के लिए फॉर्मूला क्या निकल के आ रहा है, summation F I X I. इसका मतलब अगला टेबल, अगला टेबल निकल के आ रहा है एफ आई एक्स आई। अगर मैं पूछूं किसी बच्चे को ये कोई दिक्कत लगे क्या कि sir F I X I क्यों निकला, क्योंकि मेरे बच्चे ये टेबल अगर बनाना, लास्ट देखो यही बनाना है, मैं लिख देता हूँ, देखो लास्ट अपने को यही चाहिए, F I X I minus X bar. ध्यान से समझो, लास्ट हमारा वही फाइंड आउट मुझे यही करना है, यही टेबल मेरे को चाहिए, इसी का सबमिशन चाहिए। लेकिन आप समझो ना, पहले तो मुझे एक्स बार चाहिए, तो एक्स बार के लिए एक्स बार का फॉर्मूला अप्लाई करोगे, summation F I X I upon में सबमिशन एफ आई, समझ रहे हो कि नहीं? इसका मतलब है पहले एफ आई एक्स आई निकालना है। आगे देखो ना क्या चाहिए हमें, आगे तो चाहिए, देखो अगर इसकी बात करें क्या टेबल है ये, जरा देखो इसको, X I minus X bar का मोड, मोड में X I minus X bar. अब ध्यान से समझो टेबल को, पहले फाइनल आंसर ये पहुंचना, मतलब फाइनल टेबल तो ये रहेगा, उसके बारे में समझते हैं। इसका मतलब है सर पहले तो हमें ये पता होना चाहिए भाई कि X I minus X bar का ये जो मोड की वैल्यू क्या है और इसको मल्टीप्लाई कितने से करना है। देखो एफ आई वाले टेबल से दोनों के बीच में मल्टीप्लाई हुआ तो ये टेबल रेडी हुआ, बट आपको ये भी देखना है कोई एक्स बार एक्स आई कहाँ से मिलेगा, ये तो इधर दिख रहा है ना, एक्स आई इधर दिख रहा है, ये देखो इधर, बट एक्स बार चाहिए तो एक्स बार पहले निकालना पड़ेगा। कैसे देखो समझेगा धीरे धीरे, इजीली आंसर। चलिए एफ आई एक्स आई के बारे में देखते हैं। मल्टीप्लाई इलेवन थ्री से आपका हो गया थर्टी थ्री, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू, थर्टीन टेन, वन थर्टी, फोर्टीन एट जा one one two I think, clear, fifteen five जा सेवेंटी फाइव, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर। यहाँ पे ये सबमिशन होगा। अब लगेगा कैल्सी का काम, कैल्सी ले लो आप लोग भी, कैल्सी लो और मैं भी कैल्सी ले लेता हूँ, एक ही कैल्सी बहुत है। चलिए फॉर्मूला देखते हैं। यहाँ पे मीन एक्स बार का formula summation F I X I upon में सबमिशन एफ आई, बोले तो एफ आई एक्स आई का सबमिशन ले लो आप, सबमिशन एफ आई एक्स आई का टोटल और सबमिशन एफ आई का टोटल। तो करना स्टार्ट करते हैं। चलो three plus six plus ten plus eight plus five plus three plus five plus three plus two, कितना आ रहा है थर्टी सेवन।
टोटल इसका लेते हैं एफ आई का thirty three plus seventy two plus one thirty plus one one two plus seventy five plus forty eight plus thirty four plus five zero four. Formula जो आपको ने, आपने यहाँ पे लिखा ना, वैल्यू पुटअप करते हैं जरा। Summation F I X I कितना मिला आपको, फाइव जीरो फोर, लिखो यहाँ पे five zero four divide by summation F I कितना मिला आपको, थर्टी सेवन। आपको यहाँ पे वैल्यू पुटअप करनी है भाई thirty seven. Five zero four divide by thirty seven कितना आंसर आया देखो यहाँ पे आपको आंसर आ रहा है थर्टीन पॉइंट सिक्स टू वन, तो इसका मतलब सिक्स टू ही रहेगा आपका ये, और इसको हाईलाइट कर दो आप। देखो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट, अब समझना बहुत ज़रूरी है, इसी के हिसाब से चलने वाले आगे के टेबल। आपने फाइंड आउट किया मीन एक्स बार, और एक्स बार कितना आंसर मिला, अगर मैं आपसे पूछूं भाई एक्स बार कितना आंसर मिला आपको, कितना आंसर मिला थर्टीन पॉइंट सिक्स टू। तो ये देखो ये टेबल क्या था आपका, मोड में एक्स आई बोले तो X I minus X bar, वो भी मोड में। इसका मतलब है sir X I minus X bar कितना मिला आपको, थर्टीन पॉइंट सिक्स टू। तो क्लियर है कि नहीं है? मतलब देखो समझो आप, बहुत सिंपल टॉपिक है, बस ये टेबल समझना थोड़ा आसान है, मीन्स टेबल अगर समझ गए तो कॉन्सेप्ट ही सही है। एक्स आई मीन्स वो टेबल सबको माइनस कर दो थर्टीन पॉइंट सिक्स टू से, वो भी मोड में है। मोड का मतलब होता है भाई कोई वैल्यू आपका मोड से जब बाहर आता है तो नेगेटिव भी पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है। इसका मतलब माइनस प्लस का कंफ्यूजन नहीं लेके चलना, सब आंसर पॉजिटिव ही आएगा। नहीं तो बच्चे बोलेंगे ना भाई कि एक्स आई, एक्स आई मतलब क्या है, देखो इधर कैलसी पे देखो इधर आप लिखोगे इलेवन माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स टू कितना आ रहा है, minus two point six two, but minus आपको नहीं लिखना है, आपको क्या लिखना है two point six two. Two point six two क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि मोड से बाहर जब आता है तो कोई भी निगेटिव नंबर भी पॉजिटिव हो जाता है, तो माइनस वाला कंफ्यूजन आप दूर कर लो। मतलब सर ये टेबल कैसे प्रिपेयर होगा, देखो ना बहुत आसान सा बोल रहा लाइन। एक्स आई मीन्स इस टेबल को आप माइनस कर दो थर्टीन पॉइंट सिक्स टू से, सबको माइनस करो थर्टीन पॉइंट सिक्स टू, मतलब अग-, अगला नंबर भाई one two means twelve minus thirteen point six two, thirteen point six two कितना आंसर आया, माइनस वन पॉइंट सिक्स टू, तो माइनस को इग्नोर करो भाई, क्लियर है कि नहीं। थर्टीन, अगला देखो है थर्टीन माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स टू कितना आंसर आया, zero point six one, zero point six one nine बोले तो सिक्स टू, राउंड फिगर करो। आगे बढ़ो, फोर्टीन माइनस thirteen point six two कितना आ रहा है, fourteen minus thirteen point six two कितना आया, zero point three eight. Clear है कि नहीं है? फिर से fifteen, fifteen minus thirteen point six two, one point three eight. अब यहाँ पे देखो ना, फिफ्टीन है, सिक्सटीन है, सेवनटीन है, एक एक नंबर बढ़ रहा है ना, तो इधर भी एक एक ही नंबर बढ़ा दो, two point three eight, three point three eight. ये टेबल सबको समझ में आया? I hope हर एक बच्चे को समझा होगा, स्पेशली उनको जिन्होंने मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी की कॉन्सेप्ट समझा है। तो मेन पार्ट अगर क्लियर है तो ये समझ जाएगा। अब आगे सिर्फ कैल्सी का यूज़ है, बाकी कुछ काम है नहीं। इस टेबल को मल्टीप्लाई करो एफ आई से, एफ आई किधर है, इधर देखो इधर, तो मतलब इस नंबर को एफ आई के नंबर को मल्टीप्लाई इस टेबल से करना है, तो ये टेबल ये वैल्यू आपको मिल जाएगा। तो कैल्सी यहाँ पे रखता हूँ मैं साथ में, two point six two, two point six two multiply कितना है, थ्री है, मल्टीप्लाई थ्री सेवन पॉइंट एट six. Clear है? चलिए one point six two, one point six two multiply कितना है, एफ आई बोले तो सिक्स, कितना मिला नाइन पॉइंट सेवन टू। क्लियर है? Ten multiply zero point six two, तो ये तो इजीली आंसर मिलेगा सिक्स पॉइंट टू मिल जाएगा। Zero point three eight, zero point three eight, zero point three eight multiply multiply eight कितना है, three point zero four, three point zero four आ रहा है, थ्री पॉइंट जीरो फोर। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। ये हो गया one point three eight, one point three eight multiply multiply five कितना है, सिक्स पॉइंट नाइन। टाइम कंज्यूमिंग है बट कॉन्सेप्ट हमारा इजी रहता है। कैल्सी आपको अलाउड है तो प्रैक्टिस का गेम है ये। Two point three eight multiply three seven point one four. Next three point three eight, three point three eight multiply कितना टू, कितना आ रहा है six point seven six seven. देखो यहाँ पे इसका सबमिशन लेना है, वैल्यू पुटअप करना है, एन मीन्स होता है आपका ये टोटल थर्टी सेवन कर देना है, डिवाइड आंसर आ गया। चलो सबका टोटल स्टार्ट करो, seven point eight six, seven point eight six plus nine point seven two, nine point seven two plus six point two plus three point zero four plus six point nine plus seven point one four plus six point seven six.
47.62 ये टोटल आया 47.62। और ये जो टोटल आया किसका टोटल आ रहा है, सबमिशन एफ आई मोड में X I minus X bar. Clear है? फॉर्मूला देखो आप लोग ने खुद से लिखा है ना ये फॉर्मूला भाई। ये सबमिशन इसका कितना मिला 47.62 डिवाइड बाई टोटल आपका कितना है यहाँ पे, एफ आई बोले तो एन मीन्स नंबर टोटल कितना दिया 37 बाई 37। कैलसी पे ले लो, इसको आप डिवाइड करो, डिवाइड कितना 37 से कितना आ रहा है 1.287, तो इसको आप राउंड फिगर कर सकते हो 1.29, ये आपका round figure means final answer हो जाएगा। और आंसर में ज़रा मैं चेक कर लेता हूँ क्योंकि कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक नहीं चाहिए, नहीं तो बच्चे फिर लाइन लगा देंगे सिर्फ वही कॉन्सेप्ट का। क्लियर है कि नहीं है? तो 1.287 राइट आंसर है, 287 लिख दो, अदरवाइज 1.29 लिख दो। ये क्या फाइंड आउट हमने किया, mean deviation from mean. But question पढ़ते हैं जरा, और क्वेश्चन में और भी कुछ पूछा है, क्या पूछा है, इट्स कोएफिशिएंट। क्या पूछा था, एक और इंफॉर्मेशन छोटा सा, क्या है, coefficient, coefficient of mean deviation from mean. ये तो बहुत सिंपल सा प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। क्या पूछे, सिर्फ फॉर्मूले का गेम है, मैं बोलता हूँ। कोएफिशिएंट बोले तो क्या है भाई, जिसका कोएफिशिएंट निकाल रहे हो भाई उसका Mean Deviation from Mean करो और डिवाइड बाय मीन करो। ये सब फॉर्मूला मैं पहले ही सिखा चुका हूँ आपको, लिखा चुका हूँ, इंट्रोडक्शन पार्ट में लिखा चुका हूँ। Mean Deviation from Mean कितना आया देखो ना, इधर आपने वही तो फाइंड आउट किया, 1.29 को डिवाइड करो मीन से। मीन मतलब आपका यहाँ कहीं पे निकाला है ना आपने, देखो ना कहाँ निकाला है जरा बताओ, 13.62 क्या निकाला, 13.62, डिवाइड दो जरा, कितना आपका आंसर आया फाइनल, 1.29 डिवाइड बाई 13.62, 13.62 कितना आ रहा है, 0.09।
कितना आ रहा है? Zero point zero nine four seven. तो आप इसको फाइनल आंसर 0.95 भी लिख सकते हो। इसका मतलब ये कंप्लीट कॉन्सेप्ट की बात करूं, ठीक है, कंप्लीट कॉन्सेप्ट की बात करूं, सर क्या कॉन्सेप्ट आपको हार्ड लगा या फिर क्या कॉन्सेप्ट है, तो देखो इधर सिंपल से मैं ये बोल दूं इन शॉर्ट कि मेन पार्ट अगर आपने प्रैक्टिस किया, जितना मेन आपने किया है, ध्यान रखो इन शॉर्ट, अगर रटना भी है बच्चों को मैं वैसे सजेशन देता हूँ भाई कि ये कॉन्सेप्ट को रटो मत, क्योंकि ईजी टॉपिक था, ठीक है, बट फिर भी काफ़ी बच्चे एक कॉन्सेप्ट को रटना चाहते हैं तो उनको एक शॉर्ट बताते हो। देखो इधर शॉर्ट्स में कैसा समझना है ये टॉपिक को, बहुत आसान है। अगर आपने मीन की प्रैक्टिस किया है तो मीन में जितना टेबल बनाते थे वो टेबल तो बनाना ही है। मीन में ध्यान रखना ये अनग्रुप्ड का कॉन्सेप्ट है, तो इसका मतलब था इसमें तीन ही टेबल बनता है भाई, एक दो तीन ये तो बनेगा, और अभी आगे वाला ग्रुप्ड वाला भी आएगा, अगला सा लेक्चर जो लेके आऊंगा ग्रुप्ड का आएगा, तो क्योंकि आपको एग्जाम में भाई अनग्रुप्ड भी आता है ग्रुप्ड भी आता है, दोनों आते हैं, इसलिए मैं दोनों का प्रैक्टिस करा के दे रहा हूँ। तो तीन टेबल आप इसमें बनाते हो मीन में, तो यहाँ तीन बनाना है, ग्रुप्ड वाले में भाई चार बनाते हो तो वहाँ पे चार बनाना है। तीन टेबल ये तो हमारे फिक्स रहते हैं, बाकी ये दो टेबल हमारा फिक्स होता है। तो मतलब इसका मतलब यहाँ पे तीन ये मीन वाले प्लस दो पांच हो जाएंगे। अभी देखना ग्रुप्ड वाले में चार उधर दो ये चार दो छह हो जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है फॉर्मूला, और अगर आपको फॉर्मूला समझा है तो उसी के बेस पर टेबल बनाना आप खुद से सीख सकते हो कि कैसे हमारा टेबल आएगा और उसके पीछे का लॉजिक क्या है, रीजन क्या है, एक तो वो होता है। और अगर नहीं समझता तो लास्ट ऑप्शन हमारे पास बचता है कि सर थोड़ा सा रट लो, क्लियर है कि नहीं? तो मेरा सजेशन है आपको जैसा भी कंफर्टेबल लगता है वैसा कर लेना। सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है भैया ये टॉपिक जो आपको नंबर देने वाला है वो है आपके फॉर्मूले पे। फॉर्मूले का कॉन्सेप्ट क्लियर है, एक से दो सम और आप खुद से प्रैक्टिस कर लेना, ये कॉन्सेप्ट आपको ईजिली क्लियर हो जाएगा। आई होप हर एक बच्चे को आज का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। फिर भी किसी बच्चे को आज के वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन अगर है तो ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में ऐड करें, या फिर वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है, अच्छे अच्छे कमेंट जरूर करो, और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को ज़रूर शेयर करो ताकि उनको भी इस चैनल से बहुत सारा बेनिफिट्स मिल सके। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, जहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं इसी तरीके से आपके मैथ्स के लेक्चर्स के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।